सबसे पहले तो मैं अपनी ओर से और अपने देश की ओर से शी पीटर थॉंसन जी को इसी कफ्तरवे अध्यवेशन की अध्यक्ष्टा करने के लिए चुने जाने पर बढ़ाई देती और इसके साथ ही शीबान की मुण जी जो सइन्त राष्ट संग के महासचिप के तौर पर जिनोंने सेवाएं की हैं उनको धन्यवाद देती हैं अध्यक्ष्टी एक वर्ष पहले मैंने इसी पवित्रमंच से अंतराष्टिय समुदाय के सदस्यों को संबुदित किया था तब से लेकर आज तक विश्व में बहुत परिवर्टन हुआ है कुछ अच्छा कुछ बुरा और कुछ बहुत चिंता देने वाला ये एक मंच है जहां हुम तमाम घटना करमों पर चर्चा करते हैं आज भी करेंगे लेकिन चर्चा करते समय ये जरूर देखेंगे कि समिक्षा उन कामों की भी हो जो हमने किये हैं और समिक्षा उन कामों की भी हो जो हम नहीं कर पाए हैं अध्यक जी इस गरिमावाए महा सभा में अनेक मुद्दों पर चर्चा हुई है जैसे एम आर के लिए नए टीकों को सांझा करना सस्ती दवाईयों की उपलब्धता को सुनिश्चित करना प्राकरतिक आपदाओं के जोखिन को कम करने के लिए सेंड़े धांचे को लागू करना मानव संसाधनों को मुक्त और सुरक्षित आवागमन सुनिश्चित करना और यूएन पीस कीपिंग फोर्स में सैनिक भेजने वाले देशों के साथ विचार विमर्ष करना समय के अभाव के कारण मैं इन मुद्दों को नहीं दोराना चाहूंगी लेकिन कुछ ऐसे मुद्दों का उलेग जरू करना चाहूंगी जो अंतराश्टिय समुदाय के लिए अक्तिन्त महत्तून है अध्यक्ष जी आज हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती है विश्व के कोने कोने में फैदी हुई गरीबी को मिटाना और यह सुनिष्चित करना कि हम सभी जरूरतमंद लोगों तक समुद्दी पहुँचा सकें हमें ये भी सुनिष्चित करना है कि स्त्रियों और पुरुषों के बीच लैंगिक समानता हो और महिलाओं को सुरक्षा मिले हम विश्व शान्ती के लिए कायर करना है क्योंकि शान्ती के बिना संब्लती नहीं आ सकते हैं शीपीटर खॉमसन इसलिए अभिनंदन के पाट रहें क्योंकि उन्होंने इनी चुनोतियों के महित्व को समझते हुए इस महासभा के लिए सस्टेनेबल डिवलपन्ट गोल्स यानि टिकाव विकास के लक्ष को सबसे उच्च प्राट मिक्ता दी है सत्रे लक्षें 2030 तक का एजिंडा लेकिन मुझे आपको कहते हुए खुशी है कि मात दो सार में ही इन 17 में से अधित्तर लक्षों को भारत सरकार ने अपने राष्ट्री कारिकरमों में शामिल कर लिया है सैनिटेशन यानि स्वच था उसके अंतरगत हमने स्वच भारत अभ्यान छेडा हैं जिसके अंतरगत दो लाख विद्यालेयों में चार लाख शवचाले बनकर तयार हो गए हैं और काम कर रहे हैं इसी तरह जेंडर एक्वालिटी उसके नीचे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक देशव्यापी अभ्यान बन गया है और महिलाओं ने इसका बीड़ा अपने सर पर उठाया है हमारे आँ लाखों लाख जन पर तनी महिलाएं चुनकर आई हुई हैं वो स्वयम इस अभ्यान को आगे बढ़ा रही है मेकिन इंडिया जिसका आवाहन पधान मंत्री जी ने किया है उसके कारण विदेशी पूंजी निवेश भी आ रहा है पर हमारे अपने बच्चों को रोजगार भी मिर रहा है एक और बड़ी योजना गरीबों के लिए जनधन योजना ये विश्व की सबसे बड़ी वित्तिय समावेशी योजना है इसके अंतरगत 25 करोड से ज्यादा गरीब लोगों के बैंक खाते खोड़े गए डिजिटल इंडिया बहुत तेजी से अपने पैर पसार रहा है भारतिये युवाओं को कौशर युक्त बनाने के लिए अनेका नेक प्रस्रिक्शन कायरकम चल रहे है जिनसे हमारे युवाओं अपने क्षमताओं का समुचित विकास कर सकेगे इस तरह की पहलों से भारत की विकास यात्रा में नए आयाम जुड़े हैं और आज आर्थिक मंदी के दौर में भी भारत विश्व की बड़ी अर्थविवस्थाओं में सबसे तेजी से विकास करने वाली अर्थविवस्थाओं बन गया है अद्धर जी हम सब जानते हैं कि मानवता का एक बटाच्छे हिस्सा भारत में रहता है इसलिए यदि भारत में सस्टेनेबल डिवल्पेंट गोल्स ये टिकाउस विकास लक्ष सफर होंगे तभी विश्व में सफर हो सकेंगे हम एजेंडा 2030 को पूरे मनोयोग से लागू करने के लिए प्रतिवद्ध हैं हमने तहे किया है कि संसद के हर सत्र में एक दिन केवल SDGs पर हम चर्चा किया करेंगे ताकि इनकी प्रगती पर सत्प निगरानी रखी जा सके और मुझे विश्वास है कि इसे बहुत ही अच्छे परिणाम सामने है एजेंडा 2030 को सफल बनाने के लिए वैसे तो सभी देश अपने अपनी सामत के अनुसार कार कर रहे हैं लेकिन मैं ये कहना चाहूंगी कि उन्हें अंतर राष्ट्रिय सहयोग भी मिलता रहेगा तो वो भी इसमें और ज्यादा सफलता प्राक्त करेंगे अद्दक्जी मैं दूसरा विश्य ले रही हूं जलवायू परिवर्तन का जलवायू परिवर्तन एक और ऐसा मुद्दा है जो हमारे सामने एक गंभीर चुनाती बनकर खड़ा है प्रक्रिति के पास संपदा तो अपार है लेकिन उतनी ही जितनी वो मनुश्य की जरूरत को पूरा कर सके इतनी नहीं कि वो उसके लालच का पेट भर सके क्योंकि लोग की तो कोई सीमा नहीं होती इसलिए हमारे यहां हमारे प्तान मंत्री जिन एक सिद्धान्त दिया है प्राइमिट जस्टिस जलवायू न्याय और हम यह मानते हैं कि अगर प्रक्रिति के साथ हम न्याय करें तो वह हमारे और हमारी भावी पीडियों के साथ न् कि यदि हम उसका अंदा दूंद दोहन करेंगे तो वह क्रोधित हो जाएगी और अपना रव्द्र रूप दिखाएगी हम देख रहे हैं दुनिया में कई जगें प्रक्रतिय प्राक्रतिक हो उठी है कहीं भेंकरवर्शा कहीं घंगोल-गर्मी कहीं जंजावार कहीं सुनाम कहीं बाद्रों का फटना यह समय का तकाजा है कि अब हम असीमित खपत पर रोक लगाएं और अपनी जीवन शैली को पर्यावरण के अनुकूल बनाएं योग इसका एक बड़ा माध्यम बन सकता है योग भारत का वो प्राचिन ज्यान है जो एक टिकाव जीवन शैली का प् अधिक जीव पैरिस समझोते में common but differentiated responsibilities with respective capacities के सिध्धानत को स्विकार अगया है जिसका आर्थ है कि जिम्मेदारी तो सबकी सांजी है लेकिन देंदारी सबकी अलग-अलग इसलिए बेहत जरूरी है कि विक्सित देश अपनी जिम्मेदारियों का नहवन करते हुए सभी की भलाई के लिए तकनीक भी दें और धन्राशी दीज तभी एक आर्कम सफल होगा हमने अपने देश में बहुत महत्वा कांक्शी योजना बनाई है इसमें हमने वर्ष 2030 तक 40 प्तिशत उर्जा नॉन फॉसिल्ट से बनाने का लक्ष रखा है इसके लिए हमें एक निश्चित वातावरण के आवश्यक्ता होगी क्योंकि बाहर से पूंजी निवेश करने वालों को वातावरण के निश्चितता चाहिए और हम इस प्यास में लगे हुए हैं इसके अलावा इंटरनाशनल सोलर अलाइंस का गछन भी हमारी कभिनव पहले जिससे सौर्थ तकनिक सभी को मैं इस मंच से ये विश्वास दिलाती हूँ कि जलवायू परिवर्तन की दिशा में भारत एक अग्रणी भूमिका निभाएगा और मुझे आपको खुशी है ये बताते हुए कि हमने निर्णय किया है कि पैरिस समझोते के लिए भारत अपना इंस्ट्रुमेंट और रेटि के सनक्षण को ही समर्वित रहा है अध्यक जी अब मैं एक ऐसे विश्वेप्र बोलने जा रही हूं जिस पर इस सभा में बैठा हर विक्ति चिंतित है और चिंतित नहीं सोचने पर मजबूर है इसी महीने इस शहर में हुए 9-11 आतंग की हमले की पंदरवी वर्षकांट थी पिछले पंदरे दिनों में इसी शहर में एक और आतंग की हमले में मासूमों को मारने की कुशिश की गे जाए हम इस शहर के दर्द को समझते हैं हम पर भी ऊरी में इन्हीं आतंग की तक तो ने हमला किया था विश्व इस अभिशाब से बहुत समय से जूज रहा है लेकिन आतंकवाद का शिकार हुए मासूमों के खून और आंसूं के बावजूद इस्वर्ष, काबुर, ढाका, इस्तानबुर, मागादिश, ब्रसिल्स, बैंको, पैरिस, पठानकोट और उरी में हुए आतंकवादी हमले और सीरिया और इराक में रोजमर्रा की बरबर त्रासदियां हमें यह याद दिलाती हैं कि हम इसे रोकने में सफल नहीं हो रहे अद्दक जी यहां बेटे सब लोगों को पहले तो एक बार यह स्विकार ना होगा यदि हम आतंकवाद से लड़ना चाहते हैं कि आतंकवाद मानवा धिकारों का सबसे बड़ा उलंगन है क्योंकि वो निर्दोष लोगों को निशाना बनाता है बेगुनाहों को मारता है वो किसी व्यक्ति या देश का नहीं बलकि मानवता का अपरादी है और उसके बाद देखना होगा कि इन आतंकवादियों को पना देने वाले कौन-कौन है आतंकवादियों का न तो कोई अपना बैंक है ना हत्यारों की फैक्ट्रियां तो कहां से उन्हें धन मिलता है कौन इने हत्यार देता है कौन इने सहरा देता है कौन इने संक्षन देता एसे ही सवाल इसी मंच से अफगानिस्तान ने भी कुछ दिन पहले उठाए थी अध्यक जी इतिहास गभा है कि जिस किसी ने भी हिंसक विचारदारा के बीज बोए हैं उसका कड़वा फल उसे खाने को मिला है इस छोटे छोटे आतंकवादी समुग जो छिटकुट काम कर रह जिसके अंगिनत हाथ हैं अंगिनत पाओं हैं अंगिनत दिमाग हैं और साथ में है अति आधुनिक तक्नीक इसलिए अपना या पराया मेरा या दूसरे का आतंकवादी कहकर हम इस जंग को नहीं जीट पाएंगे पता नहीं यह दैति किस समय किस तरफ का रुख कर लेगा इ इसलिए यदि हम आतंकवाद को जड़ से उख़णना चाहते हैं, तो एक ही तरीका है, हम अपने मत्भेद भुलाकर आतंकवाद के खिराफ एक जुठ हो, उसका मुकाबला दृड़ संकर्प से करें और अपने प्रयासों में तेजी लाएं, हमें पुराने समिकरण तोड़ने होंगे, अपने पसंदगियां नापसंदगियां एक तरफ रखनी होंगी, महोत्यागने होंगे, एहसानों को भूलना होगा, और एक द्रण निश्चे के साथ इकच्चे होकर इस आतंकवाद का सामना करने की रणित बनानी होगी, यह मुश् आने वाली संतत्यां में माफ नहीं करेंगे, हाँ, यदि कोई देश इस तरह की रणिती में शामिल नहीं होना चाहता, तो फिर हम उसे अलग ठलक कर दें, अगर कोई देश इस तरह की रणिती में शामिल नहीं होना चाहता, तो मेरी मांग है कि हम उसे अलग ठलक कर दें, क् कि दुनिया में ऐसे देश हैं जो भोते भी हैं तो बेचते हां आतंकवादि kg शोकी देशों की पहचान करके उनकी जवाही जवाबbandही सुनिश्यत की जाना चाहिए और ऐसे देशों को भी चिन्नित करना चाहिए जहां संयुक्त राष्ट द्वारा प्रतिबंदित आतंकवादी सरयाम जलसे कर रहे हैं प्रदर्शन निकालते हैं जहर उगलते हैं और उनके उपर कोई कारिवाई नहीं होती है इसके लिए उन आतंकवादियों के साथ वे देश भी दोशी हैं जो उन्हें ऐसा करने देते हैं ऐसे देशों की विश्व समुदाय में कोई जगें नहीं होनी चाहिए अध्यक जी 21 तारीक को इसी मंच से पाकिस्तान के धानमंत्री ने भारत के संबंद में दो बातें कहीं जिनका जवाब देना चाहूंगी एक तो उन्होंने कहा कि मेरे देश में मानवाधिकार का उलंगन हो रहा है मैं कहना चाहूंगी कि जिनके अपने घर शीशे के हों उन्हें दूसरों पर पत्थर नहीं पेंखने चाहिए जड़ा एक बार बगल में जहांक कर देख लें क्या हो रहा है बलूचिस्तान में और वो खुद क्या कर रहे हैं वाँ मैं कह सकते हूं यहां कि आज जो बलूचिस्तान में हो रहा है वो यातनाओं की पराकाश्ठा है और दूसरी बात उन्होंने कही है कि भारत जो शर्तें बाचीत के लिए लगा रहा है वो हमें मंजूर नहीं है किस शर्त की बात की जा रही है हमारे शपत रहंड समारों से पहले जब हमने पाकिस्तान के प्रधान मंतरी को समारों में आने का न्योता दिया था आमंतरन दिया था तो क्या कोई शर्त रखी थी मैं स्वेम इस्लामाबाद गई थी और कॉम्प्रिहंसिव बाइलेटरल डायलोग हमने शुरू किया था इकठे बेचकर क्या कोई शर्त रखी थी पुझानमंतरी मोदी काबुल से दिल्ली आते हुए लाहर उतर गई थे कोई शर्त लगा कर गई थे क्या कि कौन सी शर्तों की बात हो रही है सच्चाई तो यह है अध्यक्षि कि शर्तों के आधार पर नहीं मित्रता के आधारपर हमने पाकिस्तान के साथ सारे के सारे विवात सुलजाने की पहल की थी और मित्रता भी सहज़ता की तरफ जा रही थी कभी यिद की शुब कामना है कभी क्रिकेट की शुब कामना है कभी स्वास्त के हाल का कुशर खेम हमने दो बरस में मित्रता का वो पहमाना खड़ा किया जो उससे पहले कभी नहीं था लेकिन हमें मिला क्या बदले में, पठानकोट, पूरी, बहदूर अली, मैं पूछना चाहती हूं, हम शर्टें लगा रहे हैं या आप दूसरी नियत दिखा रहे हैं, बहदूर अली तो जिन्दा सबूत हैं हमारे पास, जिन्दा, कि सीमा पार से आतंकवादी आया है, लिखित पे सबूत हैं हमारे पास उसका, कि मैं एक चीज़ यहां बता दूँ, अगर पाकिस्तान यह समझता है, कि इस तरह की हरकतें करके, कि इस तरह के भड़काउ बयान द छिबता है, तो मैं पूरी दिटा और स्पश्च्चता के साथ यह कह देना चाहती हूं, कि आपका यह मनसूबा कभी कामयाब नहीं होगा, काश्मीर भारत का अधिन हिस्सा है, और अधिन हिस्सा रहेगा, इसलिए यह खाब देखना छोड़ürüे. अद्दक जी मैंने प्रारम में कहा था कि हमने जो काम किये वो तो हम गिनाएंगे ही जो नहीं किये वो भी गिनाने चाहिए मैं ऐसे दो काम गिनाना चाहती है पहला है CCIT यानि Comprehensive Convention on International Terrorism सन 1996 से भारत द्वारत ने प्रस्ताव दिया है 20 साल गुजर गए है आज 2016 में भी हम CCIT निश्करश तक नहीं पहुंचा सके इसी कारण हम कोई ऐसा अंतराश्ट्री मानक नहीं बना सके है जिसके अंतरगत आतंकवादियों को सजा दी सके या उनका पत्यारपन हो सके इसलिए आ दूसरी बात जैसे आतंकवाद से लड़ने के लिए हमें एक समकाली नीत चाहिए उसी प्रकार हमें एक ऐसी संवतराश्ट्र शुक्षा परिशद भी चाहिए जो आज की वैश्विक परदिश्ट्र के अनकूल हो अधिकांश देशों का मानना है कि संवतराश्ट 1925 की वैश्विक परिशिति के अनुरूप सिर्फ कुछ ही देशों के हितों की रख्षा ना करे चाहे वो किसी संस्था की बात हो या मुद्दों की हमें आज की वास्तविक्ता और चुनोतियों के अनुसार काम करना होगा आज सुरक्षा परिशद की स्थाई और अस्थाई दोनों सीटों में विस्तार की आवश्चिक्ता है जिससे सुरक्षा परिशद समकालिन बन सके मेरा अनुरोध है कि इस आम सभा की इच्छा नुसा आईजियन प्रक्रिया जो टेक्स बेस्ट निकोशियेशन शुलू ही है इसको हम जल्बी कारंब करें यदि ये दोनों चेफ प्रक्षित कारे आपके इस कारकाल में हो जाते हैं तो मैं कह सकती हूं कि सभा का ये एक अतरवा अधिवेशन बहुती सार्थक सावित होगा जैक्षी 21 वी सदी पर शुरुवात से ही अशान्ती और हिंसा का साया रहा है तो मिल जूर का प्रयास करने से हम इसे मानव सभ्यता के एतिहास में इक स्वाने मियू में बदल सकते हैं लेकिन भविश्यमें क्या होगा है ये इस बात पर निर्भर करता है कि हम आज क्या करते हैं हम आज क्रते हैं I thank the Minister for External Affairs of India for her statement. I now give the floor to His Excellency Vivian Balakrishnan, Minister of Foreign Affairs of Singapore. For more information, visit www.fema.org.